Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी मैथ का प्रश्नावली 7.1 का फाइव क्वेश्चन से आगे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने क्वेश्चन फोर तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव दिया है, हमने आप लोगों को इधर इंट्रोडक्शन इसका बताया था और एक एक दो दो क्वेश्चन करके इसलिए बताए हैं ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आ सके, सिद्ध करने वाले क्वेश्चन हैं। तो ध्यान से आप लोग देखेंगे तो फाइव में देखिए दिया है रेखा एल कोण ए को समद्विभाजित करती है। इस फिगर में बुक में फिगर बना के दिया हुआ है, कह रहा है रेखा एल कोण ए को, ये देखिए यहाँ पर कोण ए है पूरा, ये पूरा कोण ए है, तो कह रहा है इस कोण ए को रेखा एल जो है क्या कर रही है, समद्विभाजित। अब देखिए समद्विभाजित का मतलब क्या होता है, सम मीन्स बराबर, द्वि मतलब दो, भाजित मतलब भागों में बांटना। तो यानी कि दो बराबर भागों में ये रेखा इस कोण ए को बांट रही है। बराबर भागों का मतलब क्या हुआ, जितना यहाँ है उतना ही यहाँ भी है, मतलब इधर और इधर दोनों क्या है, कोण बराबर है, ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए कह रहा है और बी रेखा एल पर स्थित कोई बिंदु है, कह रहा है ये बी जो क्या है, रेखा एल जो खींचा हुआ है इसी पर कोई एक बिंदु है जिसका नाम बी है। आगे देखिए कह रहा है बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर, कह रहा है ये देखिए बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर, अब ये देखिए इसका भुजा ये और ये है, भुजाओं पर बी से डाले गए लंब हैं। देखिए बी से लंब डाला गया है इस वाले भुजा पर और इस वाले भुजा पर बी से क्यू लंब डाला गया। लंब मतलब क्या होता है, ऐसी रेखा जो दूसरे रेखा पर लंब हो तो उसके साथ 90 अंश का कोण बनाती है। यहाँ पर 90 अंश का कोण बनाइए, रेखा इस पर लंब है तो यहाँ 90 अंश का कोण बनाइए, इसको आप लोग याद रखेंगे। दर्शाइए कि दर्शाइए मतलब सिद्ध करना। आप क्या सिद्ध करना है, देखिए दो क्वेश्चन दिया हुआ है, एक दिया पहला सिद्ध करना त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम त्रिभुज ए क्यू बी, कह रहा है सिद्ध करिए त्रिभुज ए पी बी। देख रहे हैं आप लोग, एक यहाँ पर त्रिभुज बना, एक यहाँ पर ए क्यू बी, तो यही दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे, यही सिद्ध करना है आप लोगों को। और सेकेंड नंबर पर सिद्ध करना है बीपी बराबर बी क्यू। सेकेंड पर क्या सिद्ध करना है, ये बीपी और बी क्यू दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे, अर्थात उसी को कहा है बिंदु बी कोण की भुजाओं से समदूरस्थ है। कह रहा है कि इस भुजा और इस भुजा से ये बी क्या है, समदूरस्थ है, मतलब बराबर दूरी पर है। बराबर दूरी का मतलब वही सिद्ध करना है आप लोगों को कि ये बीपी और बीक्यू दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो सबसे पहले हम लोगों को ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम सिद्ध करना है। देखिए जब सर्वांगसम हम लोग सिद्ध कर देंगे दोनों त्रिभुजों को, तो उसी दोनों त्रिभुज में ये भुजा और ये भुजा आएंगे।
तो सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएँ और संगत कोण बराबर होते हैं, आप लोग जानते हैं। तो यही हम लोग डायरेक्ट इसको लिख देंगे इसके बराबर। ये मतलब हमको सबसे पहले सिद्ध करना है दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। लिखने का तरीका आप लोग जानते हैं, सबसे पहले क्या लिखते हैं, सबसे पहला हेडिंग हम लोग लिखते हैं ज्ञात है। अब ज्ञात है में जो मेन चीज जो भी क्वेश्चन में दिया रहता है उसको लिखते हैं। जैसे देखिए ए को समद्विभाजित करती है, कह रहा है कि जो रेखा एल है ए को समद्विभाजित करती है, तो इतना हम लोग नहीं लिखेंगे, हम लोग डायरेक्ट जो मेन है उसको लिख सकते हैं। मतलब ये कोण इसके बराबर होगा, तो हम लोग कोणों का क्यों ना नाम ही लिख दें। मान लीजिए इस कोण का नाम लिखना हो, केवल इस वाले का ऊपर वाले का नाम लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, क्यू ए बी, इस कोण का नाम लिखेंगे क्या, क्यू ए बी। दिया है क्या, कोण क्यू ए बी बराबर कोण किसके, इस वाले कोण के बराबर है। इस कोण का नाम क्या लिखेंगे, पी ए बी, कोण पी ए बी। हम लोग ज्ञात है ये हमने क्यों लिखा, क्योंकि कहा है रेखा एल कोण ए को समद्विभाजित करता है, या तो ऐसे लिखा, नहीं तो उसी को हमने मैथ में कन्वर्ट किया कि ये इसके बराबर है, तो हमने इसको लिख दिया। फिर आगे और भी देखिए क्या दिया, बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर बी से डाले गए लंब हैं। अब देखिए कह रहा है बीपी और बीक्यू क्या है, लंब डाले गए हैं। तो जब लंब डाले गए हैं बीपी और बीक्यू, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो देखिए यहाँ लंब डालने का मतलब क्या हुआ, ये कोण और ये कोण 90 अंश के हैं, तो हम लोग ये भी लिख सकते हैं, लिखेंगे कोण बी क्यू ए, ये इसी में ज्ञात है में हम लोग लिख सकते हैं, तथा कोण B Q B Q A, B Q A बराबर कौन सा है, ये कोण है ए पी बी, या ऐसे लिख सकते हैं बी पी ए, कोण बी पी ए, ये दोनों बराबर हो गए। ज्ञात है में यही दिया हमने, इसको शॉर्ट में अपने भाषा में लिख लिया, ये समद्विभाजित करता है, इसको हमने लिखा दोनों बराबर हैं, ये लंब डाले गए हैं, ये दोनों कोण बराबर हैं, और कितने अंश के हैं, 90 अंश के हैं। यहाँ लिख लेंगे दोनों बराबर हैं, 90 अंश के हैं। अब हम लोग ज्ञात है जब लिख चुके हैं तो हम लोग लिखेंगे सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है आप लोग देख सकते हैं, सिद्ध करना है ये और ये दोनों हम लोग एक ही में लिख लेंगे। लिखेंगे त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम त्रिभुज ए क्यू बी, ये पहले नंबर पर ये हमको सिद्ध करना है और दूसरे नंबर पर क्या सिद्ध करना है, बी पी बराबर बी क्यू, बी पी बराबर बी क्यू। अब देखिए दो चीजें हमको सिद्ध करना है, ज्ञात है हमको पहले से। अब हम लोग क्या करेंगे, सर्वांगसम सिद्ध करना है, रचना कुछ करना नहीं है, हम लोग लिखेंगे प्रमाण। प्रमाण मतलब यहां से हम लोग सिद्ध करने जा रहे हैं। अब प्रमाण में सिद्ध क्या करेंगे, देखिए दो त्रिभुज है, इसी दोनों को हमको सर्वांगसम दिखाना है, दोनों त्रिभुजों को ले लेते हैं। त्रिभुज का नाम यहाँ आप लोग देख सकते हैं दिया, तो हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए पी बी तथा त्रिभुज ए क्यू बी में, इस दोनों त्रिभुज में हम लोग क्या करेंगे, तीन चीजें कोई बराबर दिखाएंगे, तीन चीजें रूल के साथ बराबर दिखाएंगे तो तीन त्रिभुज दोनों सर्वांगसम हो जाएंगे। अब हम लोग दोनों त्रिभुज में क्या लिख सकते हैं, देखिए ये कोण इसके बराबर है क्योंकि हमको ज्ञात है, ये, ये वाला कोण इसके बराबर है क्योंकि हमको ज्ञात है, क्वेश्चन में ही दे दिया समद्विभाजित करता है, तो हम लोग लिख लेंगे, इस कोण को लिख सकते हैं। दोनों कोण बराबर हैं दोनों त्रिभुजों में, हम लोग यहाँ पर लिख चुके हैं तो वही लिखेंगे, लिखेंगे कोण क्यू ए बी बराबर है किसके, कोण पी ए बी के। कारण में क्या लिखेंगे, ज्ञात है। कारण में क्या लिखेंगे, ज्ञात है, क्योंकि रेखा एल समद्विभाजित करती है, मतलब ज्ञात ही है ये। अब कोण हमने लिखा, एक भुजा देखिए यहाँ पर ये जो ए बी भुजा है इस वाले में भी है, इस वाले में भी है, तो दोनों में है तो बराबर ही है। हम लोग लिख सकते हैं ए बी बराबर ए बी। कारण क्या लिखेंगे, जब दोनों में है, दोनों में होने का मतलब लिखते हैं उभयनिष्ठ, दोनों में होने का मतलब क्या लिखते हैं, उभयनिष्ठ। अब देखिए दो चीजें हमने बराबर किया और तीसरा है यहाँ भी कोण 90 अंश, यहाँ भी कोण 90 अंश, मतलब दोनों बराबर होगा, ज्ञात भी है, तो हम लोग इसको लिख लेते हैं कोण बी क्यू ए बराबर कोण बी पी ए, कोण बी पी ए। यहाँ कारण क्या लिखेंगे, लिखेंगे प्रत्येक 90 अंश है और यहाँ लिख लेंगे ज्ञात है, ज्ञात है, क्योंकि ज्ञात हमको इसमें ज्ञात है हमने लिख लिया। तीन चीजें देखिए बराबर हो गई दोनों त्रिभुज की, तो हम लोग कह सकते हैं त्रिभुज सर्वांगसम है, लिखेंगे इसलिए त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम त्रिभुज ए क्यू बी। अब जब दोनों सर्वांगसम है तो यहाँ कारण लिखेंगे किस कारण से, कौन से रूल से, तो देखिए कोण भुजा कोण, मतलब ए एस ए द्वारा यहाँ लिख लेंगे, यही हमको प्रूफ करना था, यहाँ लिख लेंगे प्रूव्ड।
तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन प्रूफ हो गया, यहाँ पर पहला नंबर डाल भी लेंगे। अभी हम लोगों को दूसरा वाला प्रूफ करना है, दूसरे नंबर को यहाँ पर डालेंगे और क्या लिखना है, क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करना है बीपी बराबर बी क्यू। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ देखिए बीपी बराबर बी क्यू करना है। जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, सर्वांगसम होने के बाद क्या होते हैं, सभी संगत भुजाएँ दोनों त्रिभुजों की और सभी संगत कोण बराबर हो जाते हैं। हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे बी बराबर बी क्यू, क्योंकि हम लोग लिखेंगे चूंकि, चूंकि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, हम लोग लिख लेते हैं चूंकि त्रिभुज ए पी बी सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज ए क्यू बी, दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, इसलिए बीपी बराबर बी क्यू, इसलिए बीपी बराबर बी क्यू। यहाँ कारण क्या लिखेंगे, सीपीसीटी द्वारा, ये भी प्रूफ हो गया सीपीसीटी द्वारा। इसका मतलब क्या हुआ, मतलब सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएँ बराबर होती हैं, इसलिए हमने इसको सिद्ध कर लिया। सर्वांगसम यहाँ हमने सिद्ध किया था। तो इस तरह से ये फाइव क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। तो देखिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया आकृति सेवन पॉइंट टू वन। देखिए यहाँ आकृति सेवन पॉइंट टू वन में ए सी बराबर ए ई, ध्यान दीजिएगा ये जो ए सी है इसके बराबर ए ई हमने डबल ऐसे लगा दिया हुआ है, फिगर में भी दिया है, इसका मतलब दोनों बराबर हैं। ए बी बराबर ए डी, और देखिए ए बी बराबर कौन है, ए डी, हमने सिंगल ऐसे किया है, मतलब इसके बराबर ये है, डबल वाला पता चले कि इसके बराबर ये है। और देखिए फिर दिया कोण बी ए डी, दिया है कोण बी ए डी, मतलब ये कोण बराबर है किसके, ई ए सी के, ई ए सी के, इस वाले कोण के बीच में देखिए खाली जगह बचा हुई, दोनों बराबर हैं। तो दर्शाइए कि बी सी बराबर डी ई है। ध्यान दीजिएगा सिद्ध क्या करना है, ध्यान दीजिए, देखिए ये थोड़ा सा मोटा करते हैं इसको, ये सिद्ध करना है ये जो बी सी है किसके बराबर है, डी ई के। डी ई देखिए कहाँ है, यहां देख सकते हैं आप लोग डी ई है, ये आप लोग जो देख सकते हैं ये है डी ई। तो यही दोनों सिद्ध करना है कि बराबर हैं। तो ध्यान दीजिएगा आप लोग, जिस त्रिभुज में सिद्ध करना होता है बराबर, उसी त्रिभुज को हम लोग सर्वांगसम दिखाते हैं। सर्वांगसम दिखाएंगे, जैसे मान लीजिए ये इस त्रिभुज में आ रहा है ए बी सी वाले में, और ये वाला किस त्रिभुज में आ रहा है, ए डी ई वाले त्रिभुज में। अगर इस दोनों त्रिभुज को हम लोग सर्वांगसम दिखा दें तो हम लोग क्या कर सकते हैं, जब सर्वांगसम हो जाएंगे तो सभी भुजाएं सभी कोण बराबर हो जाते हैं। तो हम लोग डायरेक्ट जो सिद्ध करना है इसको लिख सकते हैं कि बी सी बराबर डी ई है। तो हम लोगों को दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम दिखाने के लिए तीन चीजें बराबर होनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, तीन चीजें बराबर होनी चाहिए। अब इस त्रिभुज में जब देखेंगे आप लोग ए बी सी वाले में, इस वाले बड़े त्रिभुज में यहां तक वाले में देखिए ए बी सी वाले में क्या क्या बराबर है, एक भुजा ये है और इस त्रिभुज में देखेंगे आप लोग जब ए डी ई वाले में तो एक भुजा ये है, मतलब दोनों त्रिभुज में एक एक भुजा बराबर हो गए। फिर इसी वाले त्रिभुज में देखिए ये भुजा और इस वाले त्रिभुज में ये वाला भुजा, दो भुजा बराबर हैं लेकिन कोण नहीं बराबर है। देखिए कोण इतना ही बराबर दिया, हमको त्रिभुज कौन सा लेना है, ए बी सी लेना है, क्योंकि ये भुजा पूरा इतने में आ रहा है, जबकि कोण इतना ही बराबर दिया है और इतना ही बराबर, अगर यही कोण यहां तक दे देता बराबर और ये यहां तक दे देता बराबर तो दोनों काम हो जाता। अब बीच वाला कोण तो दिया नहीं है, केवल ये पूरा त्रिभुज का कोण नहीं दिया है, मतलब यहां तक त्रिभुज है तो कोण यहां तक होना चाहिए था। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा हल करेंगे, फिर से हम लोग सिद्ध करेंगे। देखिए सबसे पहले हम लोग लिखेंगे ज्ञात है, ज्ञात है में जो क्वेश्चन में दिया है उसको लिख देते हैं। तो लिखेंगे ए सी बराबर ए ई जो क्वेश्चन में दिया है, ए बी बराबर ए डी, ए बी बराबर ए डी तथा क्या दिया है कोण बी ए डी तथा कोण बी ए डी बराबर कौन है, कोण ई ए सी, कोण ई ए सी। इतना हमको क्वेश्चन में ही ज्ञात है। सिद्ध क्या करना है आप लोग देख सकते हैं, सिद्ध करना है यहां बी सी बराबर डी ई। अब हम लोग प्रमाण हल करते हैं। अब दोनों त्रिभुज में हमको सर्वांगसम दिखाना है, तो डायरेक्ट तो सर्वांगसम दिखा नहीं पाएंगे क्योंकि दो ही चीजें बराबर क्वेश्चन में दी गई हैं, एक हमको बराबर पहले करना पड़ेगा। तो हम लोग देखिए कैसे बराबर करते हैं। हम लोग लिखेंगे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, बी ए डी, ये वाला कोण दिया है बराबर, हम लोग लिखते हैं कोण बी ए डी बराबर किसके बराबर दिया है, बी ए डी किसके बराबर दिया है, देखिए सी ए ई के, यहां देखिए ई ए सी के, कोण ई ए सी के। अब हम लोग क्या करेंगे, हमको इस इतने कोण से नहीं मतलब, हमको इतने कोण से मतलब है। देखिए यहां तक का कोण चाहिए, क्यों यहां तक का चाहिए, क्योंकि त्रिभुज हमारा वहां तक है तो पूरा कोण चाहिए। और ये त्रिभुज ए डी ई वाले में कौन सा कोण, इतना कोण नहीं चाहिए हमको, पूरा यहां तक का कोण चाहिए।
तो यहाँ यहाँ तक का कोण कैसे आएगा, ध्यान दीजिएगा। बीच के कोण का क्या नाम है, डी ए सी है। बीच का कोण देखिए, यही वाला कोण हम, हमारा यही वाला कोण दोनों में चाहिए, दोनों में नहीं है। अगर यही कोण इस वाले में आ जाए तो ये कोण पूरा हो जाएगा, और इस वाले में भी ये कोण आ जाए तो ये कोण पूरा हो जाएगा। मतलब जो डी ए सी है वो दोनों में नहीं है, तो हम लोग डी ए सी दोनों में जोड़ देंगे। लिखेंगे दोनों पक्षों में, लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में कोण डी ए सी जोड़ने पर। ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दोनों त्रिभुज में दोनों कोण बराबर चाहिए, जो हमको सिद्ध करना है वो दोनों पूरा नहीं कोण दिया, इतना ही बराबर इतना ही बराबर दिया है, वही हम लोग बढ़ा रहे हैं। तो देखिए दोनों पक्षों में डी ए सी जोड़ने पर अब जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये कोण बी ए डी है, इसमें हम लोग जोड़ेंगे कोण डी ए सी, और बराबर इधर कोण ई ए सी है, इसमें भी हम लोग जोड़ेंगे क्या, कोण डी ए सी। अब देखिए जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, कोण B A D plus D A C, ध्यान दीजिए कोण बी ए डी और प्लस डी ए सी दोनों मिलके ये पूरा कोण हो गया। अब यहाँ तक का कोण हो गया, वहां तक का कोण हो गया, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको बी ए सी लिख सकते हैं। हम इतने को हम लोग लिख सकते हैं क्या, कोण बी ए सी बराबर कोण, यहाँ देखिए E A C plus D A C पूरा मिलकर क्या हो जाएगा, डी ए ई, कोण डी ए ई, कोण डी ए ई। इसको मान लीजिए समीकरण एक, हमने यहाँ पर ये कोण बराबर दिखाया, यहाँ से हम लोग ले लेंगे। अब हम लोग दोनों त्रिभुज सर्वांग सम ऐसे देखिए समझते हैं। यहाँ जैसे मान लीजिए यहाँ ऐसे दो कोण अगर बने हों ऐसे, यहाँ और यहाँ, ए बी सी और डी, ध्यान दीजिएगा, अगर इस कोण और इस कोण को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, ऐसे ही हमने यहाँ किया है। मान लीजिए ये कोण और ये कोण जोड़ना तो कितना आएगा, लिखेंगे ए बी डी, ध्यान दीजिएगा, इस ए बी डी और डी बी सी दोनों को जोड़ेंगे, जब इसको इसको जोड़ेंगे तो ये पूरा कोण इतना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, तो डायरेक्ट इसका नाम हम लोग ए बी सी लिख सकते हैं। उसी तरह हमने यहाँ किया है, इतने कोण को और इतने कोण को हमने जोड़ा, इतने कोण का नाम बी ए डी है और डी ए सी, और इतने वाले कोण का नाम डी ए सी है। तो जब इसको और इसको हम लोगों ने जोड़ा तो पूरा कोण क्या हो गया, इसको और इसको जब हमने जोड़ा तो पूरा कोण यहाँ से यहाँ तक का हो गया जोड़ने पर, मतलब यहाँ से यहाँ तक को हम लोग लिख सकते हैं बी ए सी, तो वही हमने बी ए सी लिखा है। इसी तरह इधर का देखिए ई ए सी, इतने कोण को और प्लस उसमें हमने जोड़ लिया है डी ए सी, इतने वाले कोण को, तो पूरा यहाँ से यहाँ तक अब हो गया, उसका नाम क्या लिख सकते हैं, डी ए ई लिख सकते हैं, तो वही हमने लिखा है। अब दोनों त्रिभुज हम लोग लेके सर्वांगसम दिखा सकते हैं। कौन सा त्रिभुज, ये बड़ा वाला त्रिभुज ए बी सी लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ये बड़ा वाला जिसमें ये भुजा आ जाए जो सिद्ध करना है, तो देखिए ए डी ई है, त्रिभुज ए डी ई में दोनों त्रिभुजों में अब हम लोग तीन चीजें बराबर दिखाएंगे, सर्वांगसम दिखाएंगे, प्रूव हो जाएगा। तो देखिए दो चीजें क्वेश्चन में ही दिया है तो वही हम लोग लिख लेते हैं। लिखेंगे ए सी बराबर ए सी बराबर ए ई, ए सी बराबर ए ई, क्या लिखेंगे यहाँ, ज्ञात है, ज्ञात है। देखिए इस, इस त्रिभुज को जब हम लोग लेंगे, ये वाला त्रिभुज, ये वाला त्रिभुज हम लोग लेते हैं, तो इसमें क्या है, ए सी, ए सी ये वाला भुजा, और इस त्रिभुज में कौन सा भुजा है, देखिए इस वाले त्रिभुज को देखते हैं तो ए ई, तो हम लोग क्या लिखेंगे, ए सी बराबर ए ई हो गया। अब हम लोग कोण लिख लेते हैं, भुजा कोण भुजा, ये कोण हमने बराबर किया है, लिखेंगे कोण बी ए सी, कोण बी ए सी बराबर कोण कौन सा, डी ए ई। कारण यहाँ क्या लिखेंगे, समीकरण एक से, हमने समीकरण एक में इसी को हमने निकाला है, समीकरण एक से। अब यहां से पता चल जाएगा ये कैसे आया, ये कोण देखिए, अब ये सब मिटाते हैं यहां से। अब इस त्रिभुज को जब हमने लिया है ए बी सी को, तो पूरा कोण यही वाला हो गया, यहां से यहां तक हमने बराबर कर लिया है, तो मतलब कौन सा कोण है, बी ए सी है। तो देखिए कोण बी ए सी बराबर होगा किसके, इधर के इस वाले कोण के बराबर होगा, यहां से यहां तक का कोण क्या है, डी ए ई है, तो डी ए ई है, यहाँ हमने सिद्ध किया भी है, तो दोनों बराबर हो गए। एक भुजा एक कोण, अभी एक भुजा यहाँ और बराबर दिया था ए बी बराबर ए डी, देखिए ए बी बराबर ए डी, जो भी त्रिभुज का भुजा और कोण लेंगे जिसको सर्वांगसम दिखाना होगा उसी का लेंगे। अब इस वाले का देखिए हमने कौन सा भुजा लिया है, ए बी, तो देखिए भुजा ए बी, और इस वाले त्रिभुज में आ रहा है कौन सा, ए डी, तो ए बी बराबर ए डी। तो तीन चीजें देखिए दोनों में बराबर हो गई, ये भी ज्ञात है। अब तीन चीजें दोनों त्रिभुज में बराबर हो गया तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं इसलिए त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। कौन कौन, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए डी ई, त्रिभुज ए डी ई। इसको आप लोगों को नहीं लिखना है, ये हमने समझने के लिए लिखा था। दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए किस कारण से, भुजा कोण भुजा से, भुजा कोण भुजा से दोनों सर्वांगसम हो गए। अब हम लोग फिर से क्या लिखेंगे, लिखेंगे अतः जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए उसी दोनों त्रिभुज के ये भुजा और कोण सभी संगत वाले बराबर हो जाएंगे, इसलिए हमको जो सिद्ध करना था उसको लिखेंगे। लिखेंगे अतः बी सी बराबर DE, यही प्रूफ करना था, प्रूफ्ड हो गया। किस कारण से? सीपीसीटी द्वारा, जरूर लिखेंगे सीपीसीटी द्वारा। इसका मतलब ये दोनों सीपीसीटी द्वारा मतलब सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं हैं, इसलिए बराबर हो जाएंगी। तो इस तरह से हम लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब बाकी के दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, इसको आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।